Hi friends, welcome to Vicky Mohite channel. और इस वक्त हूँ मैं Pune के सबसे famous area camp area, Lashkar area भी कहा जाता है। और आज हम देखने वाले MG street, जो काफ़ी फेमस है यहाँ का इलाका। और यहाँ पे बहुत सारे मतलब फैशन स्ट्रीट वगैरह या ख़रीदारी करने के लिए बहुत सारे लोग आते हैं। और मैं जो इस वक्त जो खड़ा हूँ वो है ओल्डम मेमोरियल मेथोडिस्ट चर्च। यहाँ का फेमस मेथोडिस्ट चर्च है, अगर आपको दिख रहा हो तो देखो। यहाँ से मैं शुरुआत करने वाला हूँ, आगे जाते देखते क्या है। ओके, मज़ा आएगा। और आपको मैं यहाँ की एक मशहूर बिल्डिंग दिखा देता हूँ, जो आपके दोस्त हमेशा आपको पूछेंगे कि आपने Pune में ये बिल्डिंग देखी है क्या कैंप में। तो ये बिल्डिंग एक्चुअली ऐसे लगता है कि उल्टी रखी है, लेकिन ये एक्चुअली यहाँ के मशहूर बिल्डर कुमार बिल्डर्स की ऑफिस है। और ऑब्वियसली उन्होंने इसलिए ऐसा आर्किटेक्चर बनाया ताकि लोगों को पता चले कि कितने अच्छे बिल्डर और आर्किटेक्ट उनका होता है। तो ये लोग यहाँ पे ज़रूर आते हैं देखने के लिए कि ये बिल्डिंग, और बहुत लोग इसका जिक्र भी करेंगे। तो ये वो बिल्डिंग है। और परमार हाउस जो बिल्डिंग है उसके बाजू में ही ये बिल्डिंग है। और जो शीशा दिख रहा है ना ऐसा नीचे झुका हुआ, तो इसको देख के लोग बहुत ही आश्चर्यचकित हो गए थे जब पहली पहली बार ये देखा। तो ये वही बिल्डिंग है, कुमार बिल्डर्स का ऑफिस। और इस वीडियो में ज़्यादा बोलने वाला नहीं हूँ और ना ही मैं बैकग्राउंड म्यूज़िक रखने वाला हूँ, ताकि आपको Pune में जो असली वहाँ का माहौल है वो महसूस हो। और हम जा रहे हैं फैशन स्ट्रीट की तरफ, जो जल गया था और काफ़ी नुकसान हो गया था वहाँ के दुकानदारों का। ज़्यादातर वो जो फैशन स्ट्रीट वाले मुस्लिम कम्युनिटी के, और अभी फिर से उन्होंने खड़ा कर दिया है, लेकिन पहले जैसा नहीं है, मुंबई जैसा नहीं है ये फैशन स्ट्रीट, थोड़ा अंदर था, लेकिन इसको फैशन स्ट्रीट ही बोलते हैं वो लोग। भाई पूरे जल गया था ना, जल गया, फिर से बनाना पड़ा सब, बहुत नुकसान है कि पूरा एक भी दुकान नहीं बचा था।
हाँ, जल गया। फिर से बना। ये इतना पट्टा बचा था बाहर का, बाकी का सब जल गया।
हाँ हाँ, अरे
10 या 12 दुकान बची।
बचे नहीं, छोटा है लेकिन मुंबई की तरह ही।
यहाँ से चालू होता है MG road, ये पूरा MG road है मेरे पीछे। एक चीज़ कैंप एरिया की और Pune की फेमस हुई है इंटरनेट आने के बाद ज़्यादा, तो ये Pune की बेकरीज, यहाँ का कुजीन, यहाँ के होटल्स ज़्यादा फेमस हो गए। और दोस्तों ये वीडियो आखिर तक देखना, क्योंकि यहाँ पे यहूदी लोग, बेनी इजराइल, मुस्लिम और क्रिश्चियन किस तरह एक साथ रहते हैं, उनका इलाका भी दिखाने वाला हूँ। और यहाँ का जो क्यूजीन, होटल्स इतना फेमस क्योंकि यहाँ पे अफ़गानी, ईरानी और क्रिश्चियंस, पारसी और ऑब्वियसली जूइश, सब तरह के लोग साथ में रहते हैं। ऑब्वियसली सबका तरीका, जायका, कुजीन अलग है और एक दूसरे के मिलने के बाद वो अलग वो चीज़ ईजाद कर लेते हैं, इसलिए वो इतना फेमस है। इस रोड के नज़दीक ही मेरे ग्रेट ग्रैंड आंटी रहती थी और मेरे मैटरनल आंटीज, अंकल, मेरे कज़न्स यहीं पे रहते हैं, अभी भी रहते हैं। और यहाँ पे ना कैंप एरिया में बहुत सारे हमारे रिश्तेदार हैं और Pune में हर तरफ में कहीं ना कहीं जाओ तो मैं हमारे रिश्तेदार हैं, तो इसलिए Pune हमारे लिए स्पेशल है। मेरी ग्रैंड मदर काफ़ी कंजर्वेटिव क्रिश्चियन थी और मुझे हमेशा चर्च लाती थी। और एक चीज़ उसने बहुत सिखाई, जो यहाँ का जो जूइश कल्चर है बेनी इजराइल के बारे में और क्रिश्चियन कल्चर है, तो उन्होंने इसके बारे में मुझे काफ़ी सिखाया। और ऐसे इलाके में पले बड़े होने के वजह से वो मेरा जो बचपन बहुत ही अलग गया था। मतलब पहले 10 साल जो मेरा बचपन गया वो काफ़ी ज़बरदस्त गया। जब भी मैं मुंबई जाता था तो लोगों से बोलता था कि Pune काफ़ी कॉस्मोपॉलिटन है, खासकर ये जो हिस्सा है जहाँ पे मैं पला बड़ा हूँ, तो ये Pune का जो हिस्सा है वो काफ़ी कॉस्मोपॉलिटन है। लेकिन लोग मेरे पे यकीन नहीं करते थे। लेकिन आप आएंगे यहाँ पे तो आपको ज़रूर महसूस होगा ये एक ऐसी जगह जहाँ पे हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी, जूश लोग एक साथ रहते हैं। ऑब्वियसली वो एरिया काफ़ी कूल होगा और ऐसी जगह पे मैं पला बड़ा हूँ, इसलिए मुझे ऐसा एरिया काफ़ी अच्छा लगता है। अगर इस एरिया को आपको कंपेयर करना है तो आप उसको मुंबई के फोर्ट इलाके से, काला घोड़ा इलाके से कर सकते हो, क्योंकि ये बिल्कुल इसी तरह वो आप जहाँ आप अगर जाओगे तो आपको इसी तरह वहाँ पे फील होगा और काफ़ी वो भी कूल एरिया है। अभी शायद कोविड की वजह से यहाँ पे पर्यटक काफ़ी कम है, लेकिन यहाँ पे जर्मन, ब्रिटिश, स्कॉटिश, हर तरह का यूरोपियन, इजरायली, अफ़गानी, सैन फ्रांसिस्को के हिप्पीज आपको दिख जाएंगे। मैं बचपन से उनको देख रहा हूँ। और एक फ़नी चीज़ मैं आपको बताता हूँ, मेरी ग्रैंड मदर मुझे बोलती थी एक दिन ने क्या, वो जो सैन फ्रांसिस्को की हिप्पीज़ है उनके जो बालों का स्टाइल होता है वैसा करने वाली है मैं तेरा। तो <laughs> ये चीज़ मुझे बोलकर वो डराती थी कि मैं वो हिप्पीज़ की तरह हेयर कट करने वाली हूँ तेरा। तो वो चीज़ याद आती है मुझे जब भी मैं यहाँ से जाता हूँ तो।
तो मैं आपको इसका वॉकिंग टूर इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि आपको सही में इसका असली नज़ारा दिख सके, क्योंकि अगर अब मैं थोड़े थोड़े अब ग्लिम्स आपको बताऊंगा तो अंदाज़ा नहीं आएगा। मैं अगर आपको वॉकिंग टूर कराऊंगा तो ही आपको मज़ा आएगा क्यों ये स्ट्रीट इतना यंगस्टर के बीच में फेमस है और शॉपिंग के लिए फेमस है, इसलिए मैं वॉकिंग टूर करवा रहा हूँ थोड़ा बहुत, और ज़्यादा बोल नहीं रहा हूँ कैमरे के सामने। यहाँ पे इस MG road पे आपको बड़े बड़े ब्रांड दिख जाएंगे। पहले हॉकर्स बैठते थे लेकिन उनको हटा दिया, लेकिन सस्ते में भी कपड़े बहुत मिलते थे पहले, हर चीज़ सस्ते वाली मिल जाती थी। हम क्रिसमस की हर शॉपिंग यहीं पे करते थे, चाहे डेकोरेशन की हो, केक की हो, तो यहीं से करते थे। और शादी की भी ज़्यादा से ज़्यादा खरीदारी हम यहीं से करते थे। और इसी चीज़ के लिए जगह काफ़ी फेमस भी है। खासकर Pune में रहूँगा तो यहीं पे मैं शॉपिंग करना ज़्यादा पसंद करता हूँ। और यहीं पे बदलापुर मूवी की शूटिंग हुई थी। अगर आपने फिल्म देखी या देखने वाले हो, मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी फिल्म। और जब मैंने वो इंटरवल का सीन देखा जहाँ पे इस जो होटल Arora Towers, यहाँ पे वरुण धवन आते और सामने जो लिफ्ट है उसमें चले जाते हैं और यहाँ पे इंटरवल होता है, तो मुझे याद आ गया कि यही वो जगह है, होटल Arora Towers.
किसी ज़माने में ये यहाँ का काफ़ी फेमस सिंगल स्क्रीन थिएटर था। हमने हर फिल्म DDLJ, रंगीला, मैंने प्यार किया यहीं पे देखी। जो मेरे पीछे रंगीन दीवार है वो एक्चुअली B J Medical Ground, वहीं से मैंने मार्शल आर्ट सीखना चालू किया था। वहाँ अंदर एक क्लास था पहले, बहुत सालों पहले, वहीं से मैंने शुरुआत की थी सीखना मार्शल आर्ट। पहली बार वही गया था सीखने के लिए। और यहाँ का फेमस सिनेगॉग ये बेने इजराइल का, इसको लाल देऊळ भी कहा जाता है। दोस्तों अभी मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग रोड बता रहा हूँ, जैसे जिसपे मैं बचपन से जाता आता रहा हूँ। और मेरे सामने मेरे आंटी का चर्च है सेंट जेवियर, वो भी आपको दिखाता हूँ। और काफ़ी अच्छा रोड है एक, मतलब इस रोड से बहुत सारी यादें जुड़ी है मेरी, तो इसलिए मैं आपको ये रोड दिखाना चाहता हूँ।
और ये सेंट जॉन स्कूल है जिसमें मैं 7th standard में एडमिशन के लिए आया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे एडमिशन नहीं मिल पाया। तो दोस्तों ये वो रोड है जिससे मैं हमेशा आया जाया करता था, चर्च को, या मैंने जो ग्रेट ग्रैंड आंटी थे उनके घर पे जाता था, अपने कज़न्स को मिलने जाता था। तो मेरे लिए काफ़ी मतलब यादगार रोड है ये। और यहाँ की छाँव, यहाँ के पेड़, फूल रंगीन। तो अभी फ़िलहाल तो बहुत भीड़ है क्योंकि स्कूल छूट चुके हैं, स्कूल चालू हो गई, इसलिए ज़्यादा भीड़ है इस रोड को, नहीं तो बहुत शांति रहती है हमेशा।
तो इतने सालों में बहुत कुछ बदलाव हो चुका है, बहुत कुछ बदल चुका है। ये सामने खाली मैदान हुआ करता था, लेकिन वहाँ पे बिल्डिंगें हो गई। बहुत कुछ जो पुराना आर्किटेक्चर था उसको अभी नए आर्किटेक्चर ने बदल दिया है। जो पुराना था उसकी बात ही कुछ अलग थी।
और इस जगह को दिखाना चाहता था, ये ऑर्नेला चर्च है, कैथोलिक चर्च। और इसके थोड़े आगे जाते ही आपको एक Penshanwala Masjid लगेगी। आज वहाँ पे शूट नहीं कर सकते क्योंकि आज जुम्मे का दिन है और नमाज चालू रहेगा। और उसके थोड़े आगे आगे जाएंगे तो वहाँ पे एंग्लिकन चर्च है और एंग्लिकन चर्च के बाजू में ही बेनी इजराइल का सुकोत शलोमो सिनेगॉग है, उनका प्रार्थना स्थान है। तो एक ही जगह पे तीन बड़ी अब्राहमिक फेथ है, वो भी शांति से रहते, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, झगड़ा नहीं हुआ। तो ये यहाँ पे पॉसिबल है इंडिया में, तो होली लैंड में भी पॉसिबल होगा और एक दिन वहाँ पे भी ऐसी ही शांति होगी। हमारे में यहाँ पे कॉमन चीज़ क्या है, हम सब इंडियन हैं and we are proud to be Indians.